Hello Dosto, Ncell में एक प्रॉब्लम चल रहा है कि जो चार सौ उनसठ रुपये का जो डाटा पैक था 28 दिन के लिए, वो डाटा पैक Ncell ने हटा दिया है। मैंने उस पर एक video भी बनाया था, उस video को देख कर बहुत सारे लोगों ने उस डाटा पैक को यूज किया, उस डाटा पैक को चला रहे थे। लेकिन बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया, बहुत सारे लोगों ने पर्सनली भी हमसे पूछा है कि ये Ncell में जो डाटा पैक था चार सौ उनसठ रुपये का, वो डाटा पैक नहीं आ रहा है। मैं बहुत ट्राई कर रहा हूँ, बहुत देर से ट्राई कर रहा हूँ, लेकिन ये पैक मुझे कहीं भी शो नहीं हो रहा है। मैं बोला ठीक है, मैं चेक करके मैं इस पर video बना देता हूँ, है कि नहीं है। तो मैंने चेक किया, Ncell ऐप में भी चेक किया, वहाँ पे भी ये चार सौ उनसठ वाला डाटा नहीं आ रहा है। और मैंने वेबसाइट पे भी जाके मैंने पूरा चेक किया, वहाँ पे भी नहीं आ रहा है, और नहीं कोड डालने पर भी आ रहा है। तो ये पैकेज Ncell वाले ने हटा दिया जो चार सौ उनसठ का था, जो आठ जी बी और one point five G B per day देता था। तो ये पैकेज Ncell वाले ने हटा दिया। अट्ठाईस दिन के लिए सिर्फ दो पैकेज यहाँ पे दिया गया है, एक दो सौ पंचानवे रुपये में पाँच जी बी दे रहा है और एक छः सौ निन्यानवे रुपये में आपको साठ जी बी, तीस जी बी होम और तीस जी बी यहाँ पे वे का दे रहा है। तो आप यहाँ पे अगर चलाना चाहते हैं इंटरनेट अट्ठाईस दिन के लिए तो आपको यही दो पैक अवेलेबल है, ये दो पैक लेकर चला सकते हैं। तो आप यहाँ पे छः सौ रुपया में आप साठ जी बी इंटरनेट चला सकते हैं, नहीं तो दो सौ पंचानवे रुपये में आप पाँच जी बी इंटरनेट डाटा ले सकते हैं। जो चार सौ उनसठ वाला था वो बहुत ही अच्छा था, सब लोगों को बहुत पसंद आया था। वो पैकेज बहुत सारे लोगों ने यूज करा था। Ncell वाला को ये बंद नहीं करना चाहिए, पता नहीं क्यों बंद कर दिया। तो मैंने भी यहाँ पे चेक किया, बिल्कुल बंद कर दिया, पता नहीं फिर आएगा या नहीं आएगा, इसके बारे में कोई भी अपडेट नहीं है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे। तो video अच्छा लगा video को लाइक कर दे, चैनल पर नया चैनल सब्सक्राइब। चलिए मिलते हैं अगले video में।